आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। मैं kajal sah, मैं Kolkata के Khanna high school for girls में दसवीं कक्षाएँ पढ़ती हूँ। आज मैं आप सभी के सामने अपनी एक भाषण लेके आई हूँ। मेरे भाषण का शीर्षक है अतुलनीय भारत। सच में मेरा भारत देश बहुत ही अतुलनीय है, क्योंकि भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ पे अलग-अलग धर्म के लोग पाए जाते हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो पंजाबी ही क्यों ना हो। यहाँ पे अलग-अलग धर्म के लोग पाए जाते हैं, अलग-अलग जाति के लोग पाए जाते हैं। सच में हमारा भारत देश अतुलनीय है। प्रेम की भावना क्या होती है, दोस्ती की भावना क्या होती है, एकता की भावना क्या होती है, भाईचारा की भावना क्या होती है, यह हमारे भारत देश में पूर्ण रूप से दिखता है। उसके साथ ही साथ भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे एकता की जो भावना वो बहुत ही मजबूत है। किस प्रकार? ऐसा यहाँ पे नहीं होता केवल हिंदू है, हिंदू से हिंदू ही जुड़े। यहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आपस में जुड़े रहते हैं। और इससे तो पता चलता है कि भारत में एकता की भावना, एकता का बंधन कितना मजबूत है। इसलिए तो हमारा भारत देश अतुलनीय है। उसके साथ ही साथ आप जानते हैं कि आज हम सभी अपने जीवन की सबसे बड़ी लड़ाई कोरोना से कर रहे हैं। यह हमारे जीवन का सबसे बड़ा संघर्ष है और इस कठिन परिस्थिति में कोई ना तो कोई देश किसी दूसरे देश पर निर्भर था, लेकिन हमारा जो भारत देश है वो इस कठिन परिस्थिति में भी खुद पे निर्भर होकर, खुद को आत्मनिर्भर बनाकर आज हमारा भारत देश आत्मनिर्भर बन चुका है। सच में हमारा भारत देश अतुलनीय है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे गुणों के आधार पर व्यक्ति को आगे बढ़ाया जाता है। ऐसा नहीं कि हम छोटे जात के, हम गरीब हैं तो हमें नीचे दबाया जाए। अगर हमारे अंदर भी कुछ गुण है, अगर हमारे अंदर भी जज्बा है तो हम आगे बढ़ सकते हैं। एक उदाहरण से समझाना चाहूँगी, हमारे जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो बहुत ही गरीब परिवार से थे, लेकिन आज वो हमारे देश के प्रधानमंत्री बन चुके हैं। तो इसीलिए तो हमारे भारत देश में गुणों के आधार पर व्यक्तियों को आगे बढ़ाया जाता है। इसीलिए तो हमारा भारत देश अतुलनीय है। उसके साथ ही साथ हमारे भारत देश में कोई भी त्यौहार हो, चाहे वो हिंदू का पर्व हो, चाहे वो मुस्लिम का हो, हम उन सारे त्योहारों में पूरे घुल मिल जाते हैं। इसीलिए तो हमारा भारत देश अतुलनीय है। और अगर हमारे भारत देश को और भी अतुलनीय और भी अलग बनाना है तो आज के जो युवा हैं, आज के जो युवा है उनको भी अब शपथ लेनी होगी कि हम अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, अपने कठिन निश्चय से अपने भारत देश को एक अलग रूप दे सके और हमारा भारत देश विकसित कदम पे जा सके। इससे क्या होगा? इससे हमारा भारत देश और भी अतुलनीय बन पाएगा। तो हमें इन सारी बातों को समझने की आवश्यकता है। तो आप सभी के सामने मेरी छोटी सी भाषण प्रस्तुत थी। आप सभी ने मेरे भाषण को सुना, इसके लिए दिल से धन्यवाद।